235 किलोमेटर की रफ्तार से रिमाल तुफान चक्राया है पश्रिम बंगाल के कई लागों में तेज बारिश हुई है तुफानी आवाओ की बज़े से कई जगा जो पेड़ है वो भी उकड़े है उसकी तस्मीरे हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं कई खंटे तक र रिमाल तुफान का लेंड़ फॉन चला है तो ये बड़ी अपडेट आपको दे रहा है पश्रिम बंगाल से आपको बता दे कि एक और जहां उत्तर भारत में भीशन गर्मिस से लोग जूज रहे हैं वहीं दूसरी ओर बंगाल की खारी से शुरो हुआ रिमाल तुफान दे किलोमेटर की रफ्तार से आगे बढ़ रहा है और तुफान की गंबिर्ता को देखते हुए पिया मोधी ने भी सम्मंदित विबागों के साथ समिक्षा बैचकी है और अधिकारियों को हालातों पर नजर बनाने के भी नरदेश दिये हैं तो यह बड़ी जौनकारी पश्रिम मंगाल के कई लाकों में तेश बारिश हुई है तस्वीरे हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहा है देखें तुफानी हवाओ की वज़ह से कई जो पेड़ है वो भी उखड़े हुए है पश्रिम मंगाल के तटों से जो यह रिमाल तुफान है वो टकराया है दो तस्वीरे आपको टीवी स्क्रीन पर है पहली तस्वीर देखें कैसे जो पेड़ है वो सड़कों पर गिरे हुए नजर आ रहा है दूसरी तस्वीर जहां पर बारिश हो रही है वहां चालकों को भी काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा तो पशिम मगाल के चकरवाद तुफान रिमाल के चकराने की घटना पार केंद्रे ग्रिया मंत्राले नजर बनाय हुए है हमिश्रा ने सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म एक्सपर लिखा चकरवाद रिमाल लेंडफॉल को लेकरके संबदित अधिकारियों से बातचीत की है परकार आपदाओं में नियोनतम जन्हानी के लक्ष को आसल सरने के लिए प्रतिबद है जो ट्वीट किया गया एक्रमंत्रिया मिश्रा के तरफ से वो हम आपको टीवी स्क्रीम पर दिखा रहे हैं और आपको हम कुछ तस्वीरे दिखा रहे हैं जो उस वक्त की है जब रिमाल तुफान का लेंडफॉल पश्यम बंगाल के तटोपस शुरू हुआ था जिसका असर पश्यम बंगाल के कई इलाकों में दिखाई दिया मौसम विबाग के मताबिक इस दोरान करीब 80-100 किलोमेटर की रफ्तार से हवाय चली है और तुफानी बारिश होई है जिसकी वज़े से कई जगह पेड जो है वो उखड गया है सिट्यूएशन तो एकि η कुछ जगह पे जो है हम है मील राए के ऍसकी जग़ेटर अपशिंग हुआ है तो जाँ जाँँ आफे ट्री अपरोटिंग हुआ है वहां पे हम लोग का कोल्कादव मिनिफादटी का ठीम कोल्गादा पुलिस का दिएस्टर मनेजमेंट कटिंग आके काम कर रहा है जल से जल्दी यह जो ट्रीज अप्रूटेड हुआ है उनको काटके उनको साइट किया जाएगा ताके रस्ता कोल जगा अभी यह साइक्लोन को लेके स्पेशल युनिफाइड कंट्रोल रूम पुरा रात मोनिट कर रहा है मिनुसिपैलिटी का कंट्रोल रूम यह जो टोटल सीचोशन का मिनिट टू मिनिट जो सीनियर ऑफिसर है उनका सुपर्विशन में पुरा काम चल रहा है और चले रूकरते अगले खबर की और दिली में अगले तीन दिनों तक भिशन घर्म हवाओ का सिल्सला जोरी रहेगा मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के लिए गर्मे का रेज अलट جोरी किया है मौसम विबा का अनुमान है कि आज दिली का तापमाथ 46 डिगरी सेलसियस को पार कर सकता है जिसको देखते हुए लोगों को बचाव करने और बेहर ज़रूरी होने पर ही बाहर निकलने की सलादी गई है रविवार को दिली के मुंगेशपूर अलाके में तापमाथ 48.3 डिगरी दर्ज किया क्या था तो लगतार देखे गर्मी का सितम जारी है और अगले तीन दें तक भीशन गर्मी और भी जादा पड़ेगी इसलिए आप सभी को सुरक्षित रहने की जरूरत है जरूरी काम हो तबी घर से बाहर निकलिए तो लगतार मौसब विबाग ने रेड अलर्ट जारी किया है कई जगों पर और इंज अलर्ट भी जारी कर दिया है क्योंकि गर्मी का सितम दन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है और अगले तीन दिन तक और भी जादा भीशन गर्मी पड़ेगी यह आपको बता दे कि लोगों को काफी परिशानी हो रही है क्योंकि गर्मी जादा तेस पड़ रही है जब दुपएं में लोग निकल रहे तो नौतपा का सारा दूसरी तरफ गर्मी के वज़़े से लोग परिशान हो रहे है